हेलो, नमस्ते, सत श्री अकाल, सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मैं बहुत ही बढ़िया हूं और उम्मीद है आप लोग भी एकदम बढ़िया होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ ऐसी आयुर्वेदिक home remedies के बारे में जो कि आपके बालों के नेचुरल कलर को मेंटेन रखती हैं, आपके बालों को वक्त से पहले सफ़ेद होने से बचाती हैं और जो बाल आपके ऑलरेडी काले हो भी चुके हैं उनको भी किसी हद तक वापस से काला बनाने का काम करती हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इन सभी आयुर्वेदिक home remedies के बारे में पूरी डिटेल से। सबसे पहले जानते हैं कि बालों के सफ़ेद होने की असली वजह क्या होती है। दोस्तों, अकॉर्डिंग टू मॉडर्न साइंस हमारे बालों की जड़ों में मौजूद मेलानोसाइट सेल्स जब कम काम करती हैं तो इसकी वजह से बाल सफ़ेद होने लगते हैं। अब ये मेलानोसाइट सेल्स जो हैं ये क्या हैं? ये बेसिकली एक ऐसी सेल्स हैं जो कि मेलानिन नाम के एक पिगमेंट को बनाती हैं और ये पिगमेंट मेलानिन नाम वाला जो है यही बेसिकली हमारे बालों को कलर प्रोवाइड करता है। वहीं अगर हम आयुर्वेद की बात करें तो इसके हिसाब से हमारी बॉडी में पाए जाने वाले तीनों दोषों में यानी वात, पित्त और कफ में अगर कोई इम्बैलेंस पैदा हो जाता है, खास करके अगर आपके अंदर पित्त दोष बढ़ जाता है तो इसकी वजह से बाल सफ़ेद होते हैं। वैसे इन दोनों ही थ्योरीज के पीछे कुछ रिस्पॉन्सिबल फैक्टर्स भी होते हैं जो कि मेलानोसाइट्स को अफेक्ट भी करते हैं या फिर आपकी बॉडी के अंदर त्रिदोष के अंदर इम्बैलेंस भी पैदा कर सकते हैं। ये फैक्टर्स होते हैं stress, improper diet, pollution, excessive exposure to sunlight या फिर लैक ऑफ स्लीप। दोस्तों, बालों को सफ़ेद होने से बचाने के लिए आज मैं आपको तीन अलग-अलग रेमेडीज़ बताऊंगा। ये तीनों रेमेडीज़ जो हैं ये होंगी एक ओरल यूज़ के लिए, एक होगी बालों की सफाई के लिए यानी बालों को धोने के लिए, और तीसरी जो होगी वो होगी एक ऑयल की शक्ल में जो कि एक्सटर्नली आपको अपने बालों के ऊपर अप्लाई करना है। सबसे पहले बात करते हैं ओरल यूज़ वाली होम रेमेडी के बारे में। दोस्तों, खाने के लिए यूज़ की जाने वाली जो रेमेडी मैं आपको बता रहा हूँ वो सिर्फ दो चीज़ों की मदद से आपको बनानी है। पहली चीज़ है आंवला और दूसरी है ब्राह्मी। आंवला और ब्राह्मी दोनों ही बालों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं और ये आपके बालों की जड़ों को मजबूत करने के साथ-साथ बालों के अंदर जो नेचुरल कलर होता है उसको भी प्रिजर्व करते हैं। इस रेमेडी के लिए आपको क्या करना है, आपको आंवला और ब्राह्मी दोनों का पाउडर लेना है और इन्हें बराबर बराबर क्वांटिटी में अच्छे तरीके से मिला के एक जगह स्टोर करके रख लेना है। इस मिक्सचर में से आपको पाँच ग्राम यानी करीब एक टीस्पून लेना है और सुबह-सुबह खाली पेट एक गिलास गुनगुने पानी के साथ मिला के इसको आपको रोज़ाना पीना है। इस मिक्सचर को लेने से आपकी बॉडी के अंदर पित्त दोष जो बढ़ जाता है वो शांत हो जाएगा, बालों की जड़ें मजबूत बनेंगी और आपके बालों के अंदर जो premature greying होती है, असमय सफ़ेद होना बालों का होता है, वो रुक जाएगा। दूसरी होम रेमेडी है दोस्तों hair wash के लिए यानी सर को धोने के लिए। इसके लिए आपको चार चीज़ें चाहिए, आंवला, रीठा, शिकाकाई और भृंगराज। ये चारों ही चीज़ें आपको बाज़ार में आसानी से पिसी हुई मिल जाएंगी या ऑनलाइन भी आपको मिल सकती हैं। इनको आप ले लीजिए और बराबर बराबर क्वांटिटी में आप एक जगह मिला के इनको स्टोर कर लीजिए।
इस मिक्सचर में से आपको क्या करना है, आपको एक टेबल स्पून इसे लेना है इस पाउडर को, और इसको एक गिलास पानी में आपको रात को सोते समय भिगो के रख देना है। जब सुबह आप उठेंगे तो उसके बाद आपको सबसे पहले ये पानी जो है वो अच्छी तरीके से उबालना है। इतनी देर तक आपको इसे उबालना है कि ये पानी उबलते उबलते आपका आधा ना रह जाए। जब ये आधा रह जाए तो इसको आप छान लीजिए, ठंडा होने दीजिए और इसी पानी से आपको अपने सर को वॉश करना है। दोस्तों बेसिकली ये पानी नहीं है, ये एक तरह का शैम्पू है जो कि आपके बालों को साफ भी करेगा, उन्हें नरिश भी करेगा और आपके बालों की जड़ों को मजबूत भी बनाएगा। इस शैम्पू से, यानी जो पानी वाला शैम्पू आपने नेचुरल बनाया है, इससे आपको रोज़ाना अपने सर के वॉश नहीं करना है। हफ्ते में सिर्फ दो या तीन बार अगर आप इससे अपना सर को वॉश कर लेते हैं तो इतना आपके लिए काफ़ी होगा। और इस शैम्पू को जब आप इस्तेमाल करते हैं तो इसके बाद आपको कोई कंडीशनर वगैरह लगाने की भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इससे आपके बाल जो हैं वो ड्राई नहीं होंगे। ये एक नेचुरल चीज़ है जिसमें ना तो कोई केमिकल है और ना ही कोई प्रिजर्वेटिव है। हमारी तीसरी और लास्ट रेमेडी है एक ऑयल जो कि बना है नारियल तेल और तिल के तेल से। इसके लिए आपको क्या करना है, आपको इक्वल क्वांटिटी में, यानी करीब मान लीजिए आपने 100 एम एल तिल का तेल लिया तो 100 ही एम एल आपको नारियल का तेल लेना है और इन दोनों को लेके आपको एक लोहे की कढ़ाई में डाल के हल्की आंच पे पहले गर्म कर लेना है। जब ये गर्म हो जाए तो इसके अंदर आपको एक मुट्ठी भर के कड़ी पत्ता इस गर्म तेल में डालना है और हल्की आंच पे ही इसको धीमे धीमे पकने देना है। इतनी देर तक आपको पकाना है जब तक ये पत्तियां अच्छी तरीके से पक ना जाएं, काली ना पड़ जाएं। जब ये काली पड़ जाएं तो इस तेल को आग से आप उतार लीजिए और ठंडा कर लीजिए, छान लीजिए। इसके बाद इसको एक कांच के जार में भर के आप रख लीजिए और इस तेल से हफ्ते में सिर्फ दो या तीन बार मैक्सिमम आपको अपने सर की मसाज करनी है। मसाज करने के लिए आप तेल को पहले हल्का सा गर्म कर लें और फिर उंगली के सिरों से अपने बालों की जड़ों में अच्छी तरीके से इसको लगा लें। याद रखें कि आपको अपने सर की मालिश जो है वो बहुत ज़्यादा ज़ोर ज़ोर से नहीं करनी है, बल्कि हल्के हाथ से करनी है और सिर्फ अपने उंगली के सिरों से करनी है और स्कैल्प की मालिश करनी है, बालों की नहीं करनी है। ज़ोर ज़ोर से अगर आप अपने बालों की मालिश करते हैं तो उससे आपके बाल जो हैं वो कमज़ोर हो जाते हैं और झड़ने या टूटने लगते हैं। इस तेल की मालिश दोस्तों आपको हफ्ते में सिर्फ दो या तीन बार करनी होती है और सिर्फ इतना ही करने से ये तेल आपके बालों को मजबूत भी बनाता है, झड़ने से भी रोकता है और बालों के नेचुरल कलर को भी प्रिजर्व करने का काम करता है। दोस्तों ये treatment जो आज मैंने आपको बताया है ये आपके बालों को 360 डिग्री प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। जो इंटरनल होम रेमेडी खाने वाली आप इस्तेमाल करते हैं वो आपके बालों को नरिश करती है अंदर से। जो आप बाहर से शैम्पू की जगह अपने बालों को धोने के लिए रेमेडी इस्तेमाल करते हैं वो शैम्पू वगैरह में मौजूद जो केमिकल्स होते हैं उनको रिप्लेस कर देती है और आपके बालों को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है। और तीसरा जो ऑयल आप अपने बालों की जड़ों में लगाते हैं ये आपके बालों की जड़ों को बाहर से नरिशमेंट प्रोवाइड करता है और वहाँ पर कलर को प्रिजर्व करता है। तो कंप्लीट एक treatment थेरेपी है ये, जो कि आप अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो आपके बालों को न सिर्फ काला बनाने में आपको मदद करेगी बल्कि इसके साथ साथ आपके बालों को झड़ने को भी रोकेगी, बालों के अंदर जो डैंड्रफ वगैरह की दिक्कत आ जाती है उसको भी रोकेगी, बालों को चमकीला भी बनाएगी, नरम और मुलायम और ख़ूबसूरत भी बनाएंगी। दोस्तों बालों का कोई भी treatment स्टार्ट करते वक्त हमेशा याद रखिए कि विजिबल रिजल्ट्स दिखाई देने में वक्त लगता है, इसलिए पेशेंस रखना और रेगुलरली अपने treatment को फॉलो करते रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
एक और बात हमेशा याद रखें कि जो बाल ऑलरेडी आपके सफ़ेद हो चुके हैं, इनका 100 परसेंट वापस से काला बन जाना ऑलमोस्ट नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल होता है। कोई भी treatment बालों को सफ़ेद होने से सिर्फ रोक सकता है या फिर कम उम्र में ही जो बाल आपके सफ़ेद हो जाते हैं उन्हें किसी हद तक वापस काला कर सकता है, लेकिन 100 परसेंट सफ़ेद बाल वापस काले हो जाएं या फिर उम्र बढ़ने की वजह से जो बाल सफ़ेद हो जाते हैं वो वापस से काले हो जाएं, ऐसा प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। इसलिए अपनी एक्सपेक्टेशंस को सही रखना भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ताकि आपको पता हो कि किसी treatment से आप क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं और क्या नहीं। दोस्तों, मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और इससे आपने कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीखा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सभी के साथ शेयर भी कीजिए। मैं डॉक्टर सलीम आपसे फिर मिलूंगा इसी चैनल पर एक नई बहुत ही बढ़िया सी वीडियो में। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए ताकि आप रह सकें Healthy Hamesha.